Welcome back to my YouTube channel dear students. ये video BG fifth semester political science students के लिए है। हमने आपको पहले ही ग्रुप्स में बताया था कि हम पॉलिटिकल साइंस के रिगार्डिंग क्लासेस स्टार्ट करेंगे, videoes अपलोड करेंगे और काफी स्टूडेंट्स के रिक्वेस्ट्स भी आए हैं कि सर पॉलिटिकल साइंस के कुछ videoes अपलोड करो ताकि हम एग्जाम को आसानी से पास कर सके। सो ये हमारा पहला वीडियो है जिसमें हम कवर करेंगे ARISTOTLEConceptofcitizenship। उससे पहले आप BG 5th semester political science का syllabus देख लीजिए जो आपके सामने है। इसमें जो पहला यूनिट है वो है वेस्टर्न थॉट ओवरव्यू, जिसको हम लास्ट में कवर करेंगे। पहले जो ये वेस्टर्न थिंकर्स है इनकी इन थ्योरीज को पहले हम कवर करेंगे और लास्ट में जो पहला यूनिट है वेस्टर्न थॉट ओवरव्यू इसको भी पढ़ेंगे क्योंकि ये उतना ज्यादा मुश्किल नहीं है। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को Subscribe करें। सो आज का जो वीडियो है वो है ARISTOTLEConceptofcitizenship, जो कि आपके syllabus में भी है। उससे पहले हम थोड़ा इंट्रोडक्शन जान लेते हैं एरिस्टोटल के बारे में। उससे पहले आपको एक सीक्वेंस पता होनी चाहिए हर एक पॉलिटिकल साइंस स्टूडेंट के लिए। सोक्रेटिस का स्टूडेंट था प्लेटो, प्लेटो का स्टूडेंट था एरिस्टोटल और एरिस्टोटल का स्टूडेंट था अलेक्जेंडर। ये आपके syllabus में तो नहीं है, लेकिन फिर भी आपको ये पता होना चाहिए, आगे आपके काम आएगा। एरिस्टोटल हमें यहां पढ़ना है तो थोड़ा इसके बारे में इंट्रोडक्शन पता होना चाहिए। इसकी जो पैदाइश हुई 322 बीसी टू 384 बीसी, इसकी लाइफ स्पैन है इस टाइम से इस टाइम तक, और स्टैगरा ग्रीस में ये पैदा हुए, ये आपको पता होना चाहिए। और इसने अपनी जो थ्योरी स्टार्ट की, अपनी जो जर्नी स्टार्ट की, वो इसने अपनी एक बुक पॉलिटिक्स से स्टार्ट की। ये आपको एग्जाम में लिखना है और जैसे मैंने ये लेक्चर फ्रेम किया है इसको आप अपने वर्ड्स में रफ पर लिखें और ऐसी तरह आप एग्जाम में भी इसको लिखें, आपका ये क्वेश्चन अच्छा हो जाएगा। सो इसकी जो बुक है पॉलिटिक्स, ये 2 वॉल्यूम्स में है, बुक 1 एंड बुक 2। और बुक फर्स्ट में इसने स्टेट के बारे में क्या कहा है, आप कहोगे सर हमारे syllabus में तो citizenship है, फिर आपने यहां स्टेट को क्यों ऐड किया है? सो स्टेट इसलिए मैंने यहां पे ऐड किया है ताकि आपको citizenship का कॉन्सेप्ट समझ आए। आगे आपको पता चलेगा कि स्टेट के बारे में मैंने यहां पे ऐड क्यों किया है।
इसने बुक वन पॉलिटिक्स में स्टे, स्टेट के बारे में कहा है कि state is the association of associations. इसका क्या मतलब है एसोसिएशन ऑफ एसोसिएशंस? इसका मतलब है कि पहले फैमिलीज बनी और फैमिलीज जब ज्यादा हुई तो उन्होंने विलेजेस बनाए, और जब विलेजेस ज्यादा हुए तो उन्होंने डिस्ट्रिक्ट्स बनाए, और जब डिस्ट्रिक्ट्स ज्यादा हुए तो उन्होंने स्टेट बनाया। ये सीक्वेंस दी है ARISTOTLE ने in his book first of politics. और इसके बाद इसने बुक सेकंड लिखी पॉलिटिक्स की। जब उस टाइम तक टाइम भी बहुत गुजर चुका था तो इसने ज्यादा एनालाइज किया अपनी कंट्री को, अपनी स्टेट को, और इसने दूसरी बुक में लिखा कि state is not only the association of families, villages, districts, but state is also association of free mans. इसका क्या मतलब है? Means state is association of individuals, individuals free mans. ये इसने अपनी दूसरी बुक में कहा है। जिस तरह मैं यहां पे आपको बता रहा हूं इसी तरह आप अपने सामने एक रफ रखें और इस क्वेश्चन को अपने वर्ड्स में फ्रेम करें। और इसने जो कॉन्सेप्ट दिया है, जो मैंने अभी ऊपर आपको बताया, इसको कहते हैं ऑर्गेनिक थ्योरी ऑफ स्टेट। यानी इस थ्योरी को इसने नाम दिया है ऑर्गेनिक थ्योरी ऑफ स्टेट। ये आप पहले अंडरलाइन कर सकते हो ऊपर रख के, और उसके नीचे जो मैं बता रहा हूं वो आप लिख लीजिए। फर्स्ट प्रायोरिटी टू स्टेट, यानी ARISTOTLE ने फर्स्ट प्रायोरिटी दी है स्टेट को, यानी पहले स्टेट बाद में बाकी सब चीजें। पहले इसने स्टेट को रखा है और बाकी जो चीजें हैं वो बाद में इसने रखी है। यानी फर्स्ट जो इंडिविजुअल्स है उनको स्टेट की बहबूदी के लिए काम करना है, स्टेट की बहबूदी के लिए उठना बैठना है, ये ARISTOTLE का मानना है। और इसने क्या कहा है, man is by nature a political animal, he who does not live in a state और who does not need a state और ईदर अ बीस्ट और ए गॉड। ये क्वाइट मैंने इसलिए यहां पे लिखी है ताकि आपको अंदाजा हो कि ARISTOTLE ने स्टेट को कितना इंपॉर्टेंट रखा है। इसने कहा है man is by nature a political animal, और वो इंसान जिसको स्टेट की जरूरत नहीं है और जो स्टेट में नहीं रहना चाहते वो या तो बीस्ट है यानी एनिमल है, और या तो वो खुदा है, गॉड है, जिसको स्टेट जरूरत नहीं है या जो स्टेट में नहीं रहना चाहते, या तो वो जानवर है या ही खुदा है। यहां से आपको अंदाजा हो सकता है कि ARISTOTLE ने स्टेट को कितना इंपॉर्टेंट रखा है।
यहां मैंने प्लेटो की भी एक पॉइंट को नोट किया है, इसलिए ताकि आपको एरिस्टोटल का कॉन्सेप्ट समझ में आए। एरिस्टोटल ने प्लेटो सॉरी प्लेटो ने अपने स्टेट के बारे में कहा है, my state will be prosperous, stable, strong when there is rule of philosopher kings. यानी मेरा स्टेट तब एक प्रॉस्पेरस स्टेट बनेगा, स्टेबल स्ट्रांग स्टेट बनेगा जब उसमें रूल ऑफ फिलोसफर किंग्स होगा। ये प्लेटो ने कहा है। लेकिन उसकी दूसरी साइड इसकी स्टूडेंट एरिस्टोटल ने कहा है, if you want to know my nature of state, first you need to know the concept of citizenship, nature of my citizens. यहां पे आपको समझ आया होगा मैंने क्यों एरिस्टोटल्स कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेट भी इसमें ऐड किया। एरिस्टोटल ने कहा है अगर आपको मेरा state, my nature of state जानना है कि मेरा स्टेट कैसा है, तो उसके लिए पहले आपको माई थियरी ऑफ सिटीजनशिप जाननी होगी, उसको पढ़ना होगा, नेचर ऑफ माई सिटीजन जानना होगा। जब आपको वो पता चलेगा उसके बाद आप माई थियरी ऑफ स्टेट, मेरे स्टेट को समझ सकते हो। ये एरिस्टोटल का कहना है। सो यहां से जो आपके सिलेबस में है एरिस्टोटल कॉन्सेप्ट ऑफ सिटीजनशिप, वो यहां से स्टार्ट होता है। सो क्या सिटीजनशिप, क्या कॉन्सेप्ट दिया है एरिस्टोटल ने अबाउट सिटीजनशिप, वो हम आगे जानेंगे। एरिस्टोटल ने जो अपनी थॉट स्टार्ट की है ये इसने नेगेटिवली स्टार्ट की है। क्या मतलब है इसका कि नेगेटिवली स्टार्ट की है? एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको ये समझाऊंगा। फॉर एग्जाम्पल, मैं मेरे पास दो बंदे हैं जिनसे मैं सवाल करता हूं डिफाइन पीस। ये मैं अगर आपसे भी पूछूं तो आप कैसे जवाब दोगे? कुछ उसमें होंगे फॉर एग्जाम्पल मुबशिर, इसको मैंने पूछा डिफाइन पीस, ये मुझे जवाब देता है कि जहां पे जस्टिस हो, जहां पे राइट्स हो, जहां पे रूल ऑफ लॉ हो, जहां पे फ्रीडम हो, वहां पे पीस है, वो जगह पीसफुल है। इसके दूसरे साइड मैं जुनेद से पूछता हूं डिफाइन पीस, ये मुझे जवाब देता है absence of conflicts, chaos, discrimination जहां हो, जहां इनकी एब्सेंस हो, वो जगह पीसफुल है, वहां पीस है। जवाब तो दोनों का सही है, लेकिन जो जवाब यहां जुनेद ने दिया वो नेगेटिव अंदाज में दिया, नेगेटिवली अपना जवाब दिया। इसी तरह एरिस्टोटल ने अपना जो कॉन्सेप्ट ऑफ सिटीजनशिप दिया है वो नेगेटिवली स्टार्ट किया है। कैसे, ये आपको आगे समझ आएगा। जब इसने ये कॉन्सेप्ट दिया तो इसने अपने आप से खुद ही एक सवाल किया। पहला जो इसका सवाल है, who is not a citizen. So यहां पे आपको समझ आया होगा कि कैसे इसने अपना थॉट नेगेटिवली स्टार्ट किया है।
अगर हम, मैं आपसे पूछूं what is citizenship, who is a citizen, तो पहले आप कहोगे कौन सिटीजन है, उसके पास क्या राइट्स होंगे, फिर आप आओगे कि कौन सिटीजन नहीं है, जिसके पास राइट्स नहीं है, बाकी चीज नहीं है, वो सिटीजन नहीं कहलाता है। लेकिन ARISTOTLE ने यहां अपना थॉट स्टार्ट किया है नेगेटिवली, यानी पहले इसने कहा है कौन सिटीजन नहीं है, इसके बाद ये आता है कौन सिटीजन है। सो, पहली बात जो इसने कही है रेसिडेंस, यानी अगर एक इंसान किसी जगह पे 10 साल से 20 साल से रह रहा है उसको ARISTOTLE सिटीजन नहीं मानता। जैसे रिसेंटली कश्मीर में एक लॉ बनाया गया कि कश्मीर में जो पिछले 15 साल से रह रहे होंगे उनको सिटीजनशिप मिलेगी, उनको डोमिसाइल सर्टिफिकेट मिलेगी, ये आप सबको पता होगा। लेकिन ARISTOTLE यहां पे इस चीज को डिनाई करता है, ये कहता है कि अगर कोई इंसान 50-100 साल से भी एक जगह पे रह रहा है, ये उसको सिटीजन नहीं मानता, वो उस कंट्री, वो उस स्टेट का सिटीजन नहीं है। दूसरी बात जो ARISTOTLE करता है एंजॉयमेंट ऑफ लीगल राइट्स, यानी अगर एक इंडिविजुअल जिस जगह पे रह रहा है उस जगह पे लीगल राइट्स को भी एंजॉय करता है, like right to vote, like right to freedom, freedom of expression, freedom of speech, अगर वो इन राइट्स को एंजॉय भी करता है फिर भी वो उस स्टेट का, उस कंट्री का सिटीजन नहीं है। यानी ARISTOTLE उस इंडिविजुअल को भी सिटीजन नहीं मानता जो लीगल राइट्स भी एंजॉय करता हो। ये इसकी दूसरी बात है। तीसरी बात इसकी है descent of a particular person, community, caste etcetera. मतलब कि अगर मेरे या आपके जो आपके आबाओ अजदाद है वो किसी जगह पे रह रहे हैं, यानी सदियों से रहते आ रहे हैं, किसी कम्युनिटी में, किसी कास्ट से वो बिलोंग करते हैं बहुत टाइम से, फिर भी ARISTOTLE उनको भी सिटीजन कंसिडर नहीं करता, यानी वो भी सिटीजन नहीं है जिसके आबाओ अजदाद किसी जगह पे सदियों से रह रहे हो, वो भी सिटीजन नहीं है। यानी यहां पे हमने तीन चीजें पढ़ी। पहले है रेसिडेंस, अगर कोई इंसान बहुत टाइम से एक जगह पे रह रहा है, चाहे 10 साल, 20, 50, 100 साल, ARISTOTLE उसको सिटीजन नहीं मानता। अगर वो इंडिविजुअल लीगल राइट्स भी इंजॉय करता है फिर भी ARISTOTLE उसको सिटीजन नहीं मानता। और अगर उसके आबाओ अजदाद किसी कम्युनिटी में सदियों से, सालों से रह रहे हैं, ARISTOTLE उसको भी सिटीजन नहीं मानता।
तो फिर कौन है सिटीजन? ये तीनों अगर सिटीजन नहीं है हमारे अकॉर्डिंग, अगर हम देखेंगे तो अगर कोई इंडिया में एंजॉयमेंट ऑफ लीगल राइट्स और 10-20 साल से रह रहा है तो वो सिटीजन कहलाता है। और अगर उसके आबा अजदाद इस कंट्री में रह रहे हो बहुत सालों से तो डेफिनेटली वो इस कंट्री का सिटीजन कहलाएगा। लेकिन ARISTOTLE के नजदीक ये तीनों सिटीजन नहीं है। फिर ये दूसरा क्वेश्चन अपने आप से करता है, खुद ही क्वेश्चन करता है, खुद ही उसका जवाब भी देता है। What makes a person citizen, यानी फिर अगर ऊपर की चीजें ये अगर एक इंडिविजुअल के पास है फिर भी सिटीजन नहीं है, फिर कौन सी वो चीजें हैं जो एक इंडिविजुअल को सिटीजन बनाती है? ये दूसरा सवाल है ARISTOTLE का। इसको हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो हम इसका अपलोड करेंगे जिसमें हम देखेंगे कि ARISTOTLE के नजदीक कौन सिटीजन कहलाता है। सो आई होप कि आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा और जो मैंने इसमें बताया आपको अच्छे से समझ आया होगा। आप एक रफ पे इसका नोट बनाएं और प्रैक्टिस करें ऐसे ही जैसे मैंने बताया है, ऐसे ही आप एग्जाम में लिखें, इजीली आपका पेपर अच्छा हो जाएगा। सो नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी। Till then take care.